नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल gk jeet sir के अंदर। देखिए आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक ले रहा हूं जो बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, राजस्थान से संबंधित है, rajasthan geography से। तो आज हम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के बारे में पढ़ेंगे कि राजस्थान के कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है, उनका हम आज विस्तार से वर्णन पढ़ेंगे। तो देखिए अपने राजस्थान की स्थिति और विस्तार के बारे में अपन ने पढ़ लिया, आज हम भौतिक प्रदेश के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो पढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लेना, ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और पास में जो बेल आइकन घंटी का जो निशान है उसको भी प्रेस ज़रूर कर लेना, ताकि सबसे पहले आप तक मेरा वीडियो पहुंच सके और आप कुछ उसका फ़ायदा भी उठा सको। तो आज चलते हैं हम देखो पढ़ते हैं भौतिक प्रदेशों के बारे में। देखो भौतिक प्रदेशों को अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग भागों में बांटा और मुख्यतः इसको चार भागों में बांटा गया है। तो पहले मैं बता देता हूँ किन किन ने। तो देखो सबसे पहला है प्रोफेसर वीसी मिश्रा के अनुसार, वीसी मिश्रा ने राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश है उनके सात भाग किए। मिश्रा ने कितने भाग किए? सात भाग किए। राजस्थान को सात भौतिक प्रदेशों में बांटा। फिर देखो सात भाग कौन कौन से किए, देखो वे भी मैं बता देता हूं। देखो ऊपर वाला जो भाग है उसको नहरी प्रदेश, इधर वाला जो भाग है उसको शुष्क भाग, फिर अरावली के इधर वाला जो भाग है उसको अर्धशुष्क भाग, फिर ये बीच वाला भाग है वो अरावली भाग। तो चार भाग तो इधर बना दिए। फिर देखो ये जो पूर्वी भाग है, ये जो क्षेत्र है इधर वाला, ये जो क्षेत्र है इसको पूर्वी औद्योगिक कृषि प्रदेश में बांटा, पांचवा। छठवां भाग उसने ये किया, ये जो भाग है छठवां, ये भाग किया जो दक्षिणी पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी जो कृषि प्रदेश है उसमें। और अंतिम जो ये सातवां भाग उसने बनाया, ये बनाया जो चंबल नदी है उसका जो बीहड़ क्षेत्र है। तो इसने सात भागों में बांटा है। प्रोफेसर वीसी मिश्रा है, उस प्रोफेसर वीसी मिश्रा ने राजस्थान के भौतिक विभाजन किए तो कितने भागों में बांटा गया? सात भागों में। राजस्थान का जो भूगोल पुस्तक है उसके अनुसार सात भागों में बांटा। राजस्थान की भूगोल की पुस्तकें सात भाग, एक बार मैं फिर बता देता हूँ कौन कौन से किए, हालांकि पूछते नहीं है एग्जामों में। सबसे ऊपर वाला भाग है नहरी भाग, जहां इंदिरा गांधी नहर गंगानगर और हनुमानगढ़ में निकलती है, तो ये नहरी भाग है, ठीक है। फिर ये इधर जैसलमेर, बीकानेर, थोड़ा जोधपुर का जो भाग है, उधर बाड़मेर का जो भाग है इसको शुष्क, ठीक है। ये जो भाग है अरावली की इधर वाला, इसको अर्धशुष्क भाग, ये जो भाग है इसको बनाया अर्ध शुष्क भाग। फिर ये जो भाग है बीच वाला, जहां पर अरावली पर्वत श्रेणी फैली हुई है, तो ये अरावली प्रदेश। उसके बाद में चार भाग तो इधर बना दिए, तीन इधर। देखो एक तो ये पूर्वी भाग, इधर वाला जो भाग है पूर्वी भाग, देखो ये जो भाग है जैसे जयपुर है, इधर टोंक है, अजमेर है, जो इधर कोटा है, थोड़ा जो ये भाग है, तो ये पूर्वी औद्योगिक कृषि प्रदेश। ये जो दक्षिणी पूर्वी भाग है, झालावाड़ है, कोटा है, जो ये जो भाग है, चित्तौड़गढ़ है, ये जो भाग है, इसका उसने नाम दिया दक्षिणी पूर्वी कृषि प्रदेश। एक जो जहाँ चंबल नदी है जिसमें सवाई माधोपुर और धौलपुर का जो भाग है वो बीहड़ भाग, चंबल बीहड़ भाग। इस प्रकार से इसने सात भागों में बांटा। फिर देखो एस के सेन ने, सेन ने इनके तीन भाग किए, तीन भाग। इसने उन्नीस सौ छियासठ से अड़सठ के बीच, इसने उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर तीन भाग किए। उसके बाद में रामलोचन सिंह, डॉक्टर रामलोचन सिंह, रामलोचन सिंह, रामलोचन सिंह, रामलोचन सिंह ने कितने भाग किए? दो बृहद भाग, दो बृहद भाग, दो तो बृहद भाग, चार उपभाग, उपभाग और बारह लघु भाग। उन्नीस सौ इकहत्तर में ये विभाजन किया इसने, लघु भाग। इसके अलावा सक्सेना ने और तिवारी ने भी इसके विभाजन किए थे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो डॉक्टर प्रोफेसर वी सी मिश्रा है उसके अनुसार कितने भाग हैं? सात भाग हैं। एस के सेन के अनुसार कितने भाग किए गए? तीन भाग किए गए उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर रामलोचन सिंह ने, डॉक्टर रामलोचन सिंह ने कितने भाग किए? दो बड़े भाग बनाए, चार उपभाग बनाए और बारह छोटे भाग, लघु भाग बनाए गए। ठीक है ना। तो इस प्रकार से अलग अलग राजस्थान के भाग बनाए। जैसे दो बड़े भाग, एक तो राजस्थान और एक राजस्थान का पठार, ऐसे दो भाग इसने किए थे। अब देखो अपन जो मुख्यतः चार भागों में राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को बांटा गया है उसके बारे में अपन पढ़ते हैं। देखो तो ये मैं मिटा देता हूं, आप उतार सकते हैं साथ में। अब देखो चार भाग किए राजस्थान के भौतिक भाग। राजस्थान के जो भौतिक भाग है उसको चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में मुख्यतः। तो उन चारों के बारे में अपन पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, मरुस्थलीय प्रदेश, उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, ठीक है। दूसरा जो भाग है वो है मध्यवर्ती, मध्यवर्ती अरावली प्रदेश, अरावली प्रदेश, ठीक है। तीसरा जो भाग है वो है देखो पूर्वी मैदानी भाग, मैदानी भाग। फिर है चौथा है दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग। तो इन चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया? चार भागों में। मैं बता देता हूँ देखो कौन कौन से भाग हो गए। एक तो ये भाग हो गया, एक तो ये भाग हो गया, एक तो ये भाग हो गया, ठीक है। एक देख सकते हैं आप ये भाग हो गया, ठीक है, एक ये भाग हो गया और एक ये भाग हो गया। तो ये चार भाग किए इसने। ये सबसे पहला जो भाग है मरुस्थलीय भाग, ये मध्यवर्ती अरावली प्रदेश, ये जो मैदानी भाग है, ठीक है, और ये दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग है। तो ये चार राजस्थान को भौतिक प्रदेशों में बांटा गया, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया मुख्यतः। अब इनकी उत्पत्ति कौन कौन से किस प्रकार से हुई, देखो इसको माना जाता है टेथिस सागर के अवशेष, टेथिस महासागर के अवशेष, महासागर के अवशेष, सागर के अवशेष, अवशेष, ठीक है। ये गोंडवाना लैंड के अवशेष हैं, गोंडवाना लैंड के अवशेष हैं, ठीक है। ये फिर टेथिस महासागर के अवशेष के रूप में गंगा और यमुना के द्वारा बने हुए मैदानी भाग है, गंगा व यमुना के द्वारा, यमुना के द्वारा बनाए गए, बनाए गए, ठीक है। इसके बाद में ये है देखो, ये गोंडवाना लैंड से हैं, गोंडवाना लैंड से, ये गोंडवाना लैंड से हैं और ज्वालामुखी से इसकी उत्पत्ति है, ज्वालामुखी उद्गार से, ज्वालामुखी से बनी ये, ठीक है। आपके समझ में आया होगा। देखो ये टेथिस महासागर के अवशेष है, बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ये गोंडवाना लैंड के, ये जो पूरी मैदान है ये टेथिस के, और ये पठारी भाग है वो किसके हैं, गोंडवाना लैंड के। कैसे बने ये मैं आपको बताऊंगा। देखो अब देखो पहले इसकी मुख्य कुछ बातें अपन देख लेते हैं, कुछ मुख्य बातें मैं आपको पहले बता देता हूँ, उसके बाद में बताएंगे कि किस प्रकार से ये बने थे, ठीक है। अब देखते हैं, देखो ये कौन से महाकल्प में बना, ये नियोजोइक, नियोजोइक, नियोजोइक महाकल्प, नियोजोइक महाकल्प में बना है, महाकल्प, नियोजोइक महाकल्प, ठीक है। ये एरोजोइक, एजोइक, एजोइक महाकल्प, ये एजोइक महाकल्प के अंदर, ये फिर नियोजोइक, नियोजोइक, जोइक, ये फिर है मेसोजोइक, मिसोजोइक, मिसोजोइक। इसमें से कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कौन से कौन से में बना है। ये नियोजोइक महाकल्प, ये एजोइक महाकल्प, ये नियोजोइक महाकल्प और ये मिसोजोइक महाकल्प, ठीक है ना। अगर इसका हम समय देखें तो एजोइक है वो आज से 25 लाख वर्ष पुराना, 25 लाख वर्ष पहले, ठीक है। ये एजोइक 25 लाख वर्ष पहले। ये मिसोजोइक देखें तो ये 23 लाख वर्ष पहले, 23 लाख वर्ष पहले। उसके बाद में ये नियोजोइक देखें तो ये 630 लाख वर्ष पहले तक का काल है, ठीक है ना। ये आपको ध्यान में रखना है। देखो नियोजोइक महाकल्प है 630 लाख, एजोइक 2500 लाख, नियोजोइक 630 और ये हो गया 23,000, ठीक है ना। ये 25,000 और ये 23,000 लाख वर्ष पहले, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखो इसका युग या कल्प देखें तो ये प्लीस्टोसीन, प्लीस्टोसीन युग में, प्लीस्टोसीन युग में बना, ठीक है। उसके बाद में इसको देखें, ये प्री क्रेम्बियन काल, प्री क्रीमियन काल, नियन काल, ठीक है। उसके बाद में देखें ये प्लीस्टोसीन काल, प्लीस्टोसीन में, ठीक है। ये क्रिटेशियस काल में, क्रिटेशियस काल में, ये आपको ध्यान में रखना है। देखो तो मैं आपको बता देता हूं, देखो सबसे पहला है उत्तरी पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश, किसके अवशेष हैं? टेथिस महासागर के हैं। और पूर्वी मैदानी भाग भी किसके अवशेष हैं? टेथिस महासागर के भाग हैं। जो पहाड़ी भाग है अरावली पर्वतीय प्रदेश है, और जो पठारी प्रदेश है वो किसके भाग है? गोंडवाना लैंड के। इसके बारे में मैंने आपको वेगनर के सिद्धांत में बता दिया था। वेगनर के सिद्धांत में देखो एक बार मैं फिर थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये पेंजिया था, ठीक है। इसके चारों तरफ क्या था? जल ही जल था, जिसका नाम दिया पेनथालासा, पेनथालासा, लासा, ये पेंजिया था, पेंजिया, ठीक है, जो कार्बोनिफेरस युग के अंदर एक ही स्थल भाग था जिसका नाम दिया पेंजिया, चारों तरफ जल ही जल था, उसका नाम दिया पेंथालासा। फिर देखो ये जो पेंजिया था वो कार्बोनिफेरस युग में टूट गया, इसके दो टुकड़े हो गए, ठीक है, ये दो टुकड़े हो गए, इधर वाला जल था वो यहाँ पर आ गया, ये बन गया टेथिस महासागर। टेथिस ये भूसन्नति थी, तो सबसे पहला महासागर यही बना था टेथिस महासागर, ठीक है, टेथिस भूसन्नति। फिर जैसे ही जुरेसिक काल आया, जुरेसिक काल आया तो इनके फिर विभाजन हो गया, ये टूट गया, ये भी टूट गया। इसका नाम, ऊपर वाले का नाम था अंगारा लैंड, अंगारा लैंड, ऊपर वाले का भाग था अंगारा लैंड, नीचे वाले का भाग था Gondwana land, Gondwana land, Gondwana land. ये अंगारा लैंड था और ये क्या था, गोंडवाना लैंड। जो अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड था उसका फिर जुरेसिक काल के अंदर वापस विभंजन हो गया, मतलब ये टकराया और टकराने से वापस क्या हो गया, विभंजन हो गया, और ये अपने महाद्वीपों की उत्पत्ति हो गई। और जो दूर चले गए, ये जो ज्वारीय बल थे, प्लेइंग बल था, उसके द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा ये दूर चले गए, दो प्रकार के इसके ऊपर बल लगे थे, दूर चले गए और बीच में इसके जल भर गया, तो उनसे महासागरों की उत्पत्ति हुई। जो मैंने वेगनर का सिद्धांत पढ़ा रखा है, महाद्वीप और महासागरों की उत्पत्ति, उसको आप देख सकते हैं अच्छी प्रकार से, वीडियो मेरा डाला हुआ है। तो फिर देखो इसके अंदर जैसे भी कोई भूसन्नति होती है उसके अंदर धीरे धीरे मतलब अवसाद जमा हो जाते हैं, ठीक है, वो भर जाता है, ठीक है, तो उनसे मैदानी भागों का निर्माण होता है। बल्कि ये जो अपना बना, ये कैसे बना, देखो कि पृथ्वी क्या करती है, पश्चिम से पूर्व दिशा में भ्रमण करती है। जल जा रहा था इधर पूर्व की तरफ, जल जा रहा था पूर्व की तरफ, और इधर वाला भाग अवसादों से, पीछे वाला भाग अवसादों से भर गया था, अवसाद रह गए थे, अवसादों से भर गया था, ठीक है, और इधर चले गए। तो ये भाग जो बने टेथीज, जो महासागर था ना, तो उधर जल चला गया, और जो पीछे जो महाद्वीपों का पश्चिमी किनारा था वहां पर जो क्या बन गए, मरुस्थलीय भागों का निर्माण हो गया। तो मरुस्थलीय भाग कहाँ बने थे, जब लगभग मरुस्थलीय भाग बने वो महाद्वीपों के पश्चिम किनारे के ऊपर बने। तो अपना भी जो है ये इधर है, जो भी ये मरुस्थलीय भाग है, तो ये किसके अवशेष है, टेथिस महासागर के अवशेष है। कौन सी चट्टानों से बनी हुई है, अवसादी चट्टानों से। आपको ध्यान रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कौन सी चट्टानों से, अवसादी चट्टानों, क्योंकि इसमें कंकर पत्थर मिट्टी है, वो भूसन्नति के अंदर बढ़ते चले गए, जल आगे बढ़ता चला गया और यहाँ पर मरुस्थलीय भाग बन गया। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आगे बात सुन में, तो ये मरुस्थलीय भाग हो गए किसके, अवसादी चट्टानों से बने हुए हैं, तो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो जो मरुस्थलीय भाग है और जो मैदानी भाग है वो दोनों किन से बने, टेथीज।
महासागरों के ये अवशेष हैं। और बाकी जो ये भाग था गोंडवाना लैंड, ये जो पर्वतीय पठारी जो भी ये भाग हैं वो किन के अवशेष हैं? गोंडवाना लैंड के भाग हैं। किसके भाग हैं? गोंडवाना लैंड के भाग हैं, आपको ये ध्यान रखना है। तो ये बात हो गई, ये टेथिस, ये टेथिस, ये गोंडवाना लैंड और ये गोंडवाना लैंड। अब ये जो है ये गंगा यमुना के द्वारा बनाए गए मैदानी भाग हैं। ये ज्वालामुखी जो पठारी भाग है वो ज्वालामुखी उद्गार होने से जो लावा निकलता है उनसे ये पठारी भाग बन गए। अब इसका देखो अलग अलग महाकल्प है। ये नियोजोइक महाकल्प जो आज से 630 लाख वर्ष पहले, ये एजोइक कल्प है जो 25,000 लाख वर्ष पहले, फिर ये नियोजोइक कल्प है, उसके बाद में मिसोजोइक कल्प है जो 23,000 लाख वर्ष पहले। ठीक है, अब देखो इसमें काल समय कौन सा था? प्लिस्टोसिन युग, क्योंकि जितने भी महाद्वीप महासागरों की आप वर्तमान स्थिति देख रहे हैं वो कौन से युग में हुई थी? प्लिस्टोसिन युग के अंदर। ठीक है, ये सबसे प्राचीन है प्री क्रेम्बियन काल के अंदर, ये प्लिस्टोसिन युग और ये क्रिटिशियस युग के अंदर। ठीक है, आगे ये बात सुन, कई बार इसका क्रम पूछ लेते हैं, क्रम पूछ लेते हैं सबसे पहला कौन सा है। जैसे आप पढ़ते हो कि सबसे प्राचीन क्या है, अरावली पर्वत श्रृंखला है, तो सबसे पहला देखो यही है, आज से 25 लाख वर्ष पहले। तो एक नंबर, एक नंबर मैं इसको दे देता हूं, कई बार क्रम भी पूछ लेते हैं, तो एक नंबर पे ये आ जाएगा मध्यवर्ती अरावली प्रदेश। दो नंबर पर क्या आ गया, दो नंबर पर क्या आ गया, दो नंबर पर देखो ये तेईस हजार लाख है, तो दूसरे नंबर पर ये बना, दूसरे नंबर पर ये बना, ठीक है, दूसरे नंबर पर ये बन गया। उसके बाद में तीसरे नंबर पर देखो कौन सा बन गया, तीसरे नंबर के ऊपर बन गया ये मैदानी भाग, तीसरे नंबर पर मैदानी भाग बना। और चौथे नंबर पर कौन सा बन गया, मरुस्थलीय भाग। तो सबसे प्राचीनतम कौन सा हो गया, मध्य अरावली प्रदेश। सबसे प्राचीनतम कौन सा हो गया, मध्य अरावली प्रदेश। ठीक है, दूस सबसे नवीनतम कौन सा हो गया, मरुस्थलीय भाग। ये नवीनतम है, ये नवीनतम आपको ये ध्यान रखना है, नवीनतम। और ये क्या है, सबसे प्राचीन, ये भी आपको ध्यान रखना है, क्रम भी ध्यान रखना है। ठीक है, सबसे प्राचीन मध्य अरावली प्रदेश, फिर दूसरे नंबर के ऊपर पठारी, ये हो गया दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर मैदानी, और चौथे नंबर पर क्या आ गया, मरुस्थलीय भाग। कई बार एग्जामों में आजकल ज्यादा क्रम पूछ लिया जाता है, तो ये क्रमों का भी आपको ध्यान में रखना है। ये आज से 25 लाख वर्ष पहले, ये 23 लाख वर्ष पहले, और ये दोनों 630 लाख। ये इसको कह सकते हैं बागर, बागर जो भाग होता है प्राचीनतम जलोढ़, प्राचीनतम जलोढ़, और ये खादर नवीनतम जलोढ़, खादर नवीनतम जलोढ़, ठीक है, ये नवीनतम बने हुए हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। आगे होगी बात समझ में, कौन कौन से किस किस के बारे में आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसको उतार भी सकते हैं साथ साथ में। और ये जो मैंने पहले भी बताया इसको आप देख सकते हैं, मेरा जो पीछे का वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं। अब देखो अपन आगे चलते हैं। देखो ये जो भाग है इसको बोलते हैं मरु, इसको बोलते हैं मेरू, मेरू, ये मरु, ये माल, ये क्या हो गया माल। मरु कौन सा होता है? जो मरुस्थलीय मैदानी भाग जो समतल होते हैं वो क्या होता है मरु, मरु कहा जाता है इसको। मेरू क्या होते हैं? जो पर्वतीय भाग होते हैं, जो पहाड़ी भाग होते हैं उसको क्या बोलते हैं मेरू। और जो पठारी भाग होते हैं उसको क्या बोलते हैं माल, उसको क्या बोलते हैं माल कहते हैं। आपको ये ध्यान रखना है। मरु, मरु ये क्या है मेरू, और इसको क्या बोलते हैं माल, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये आपको आयु की बात समझ में। अब देखो एक आपकी पर्वत और एक होता है पठार और एक क्या होता है मैदान। पर्वत क्या होते हैं? पर्वत क्या होते हैं? धरातल से ऊपर उठे हुए वो भूभाग जो ऊपर से क्या होते हैं शिखरनुमा होते हैं, शंकु आकार में होते हैं, उसे क्या कहते हैं पर्वत कहते हैं। पठार कहते किसे कहते हैं? जो धरातल से ऊपर उठा हुआ वह भूभाग जो ऊपर से कैसे होते हैं समतल होते हैं। जैसे ये तो पर्वत हो गया, ये पर्वत हो गया, ये पहाड़ियां हो गई, ठीक है, और ये क्या हो गया पठारी भाग हो गया। ऊपर से समतल, धरातल से ऊपर उठा हुआ भाग ऊपर से कैसा होता है समतल होता है, उसको क्या बोलते हैं पठार बोलते हैं। और जो धरातल के लेवलिंग में होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं मैदान, मैदानी भाग। तो आपको ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो मैं एक बार इस इतने का वापस आपको रिपीट कर देता हूँ। देखो सबसे पहले राजस्थान का भौतिक प्रदेश है, ठीक है, राजस्थान के भौतिक प्रदेश वीसी मिश्रा के अनुसार सात भाग किए गए, एस के सिंह के अनुसार कितने भाग किए गए तीन किए गए, रामलोचन सिंह के अनुसार कितने दो बड़े भाग, चार उपभाग और बारह छोटे लघु भाग किए गए, ठीक है। मुख्यतः राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। कौन कौन से हो गए? ये इधर मरुस्थलीय भाग हो गया, ये मध्यवर्ती अरावली हो गया, ये मैदानी भाग हो गया और ये दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग हो गया। अब इसकी विशेषताएं ये पढ़ लेते हैं उत्पत्ति के। ये टेथिस महासागर के अवशेष के रूप में बनी, ये गोंडवाना लैंड, ये टेथिस गंगा यमुना के द्वारा बनाए गए, और ये दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग ये गोंडवाना लैंड ज्वालामुखी से बनी हुई है। ये नियोजोइक महाकल्प के अंदर और प्लीस्टोसीन युग के अंदर जो 630 लाख वर्ष पहले समाप्त हो गया था ये।
ठीक है। और ये क्या है, सबसे नवीनतम है, इसको मरु भी बोलते हैं, ठीक है। ये गोंडवाना लैंड है के भाग हैं एजोइक महाकल्प के अंदर, आज से 25 लाख वर्ष पहले प्री क्रेम्बियन काल के अंदर, क्रेम्बियन काल के अंदर ये सबसे प्राचीन है मेरू। फिर ये नियोजोइक जो, ठीक है, प्लीस्टोसीन युग के अंदर इस मरु के अंदर आ जाता है। ये मिसोजोइक काल तेईस हजार लाख वर्ष पहले और क्रिटिशियस युग के अंदर ये बने माल, जिसको कहा जाता है पठारी भागों को माल। तो ये कुछ बातें थी जिसके बारे में आजकल एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन उठाए जाते हैं, आपको ध्यान में रखना है। क्रम आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहला मध्यवर्ती अरावली आ गया, उसके बाद में दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग आ गया, फिर पूर्वी मैदानी भाग आ गया, और चौथा नंबर मरुस्थली। ये सबसे नवीनतम है और ये सबसे प्राचीनतम है। आगे बात सुन में, ये सबसे नवीनतम और ये सबसे प्राचीनतम। अब देखो ये कि टेथिस महासागर के अवशेष हैं, अपने को पता कैसे लगा कि ये टेथिस महासागर के अवशेष है? इसमें देखो दो चार बातें हैं कि पता कैसे चलता है। देखो एक तो इसमें अपने को ऐसे पता चलता है कि एक तो इसमें अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं, अवसादी चट्टानें क्या पाई जाती हैं, अवसादी चट्टानें। तो आपको ये भी ध्यान रखना है मरुस्थलीय जो भाग है उसमें कौन चट्टानों से बने हुए हैं, अवसादी चट्टानों के द्वारा। तो अवसादी चट्टानें यहाँ पर पाई जाती हैं। इससे पता चलता है कि ये किसके अवशेष है, टेथिस महासागर के अवशेष है। दूसरी अपने को पता चलता है कि यहाँ पर कोयला है, पेट्रोलियम है, कोयला, कोयला, पेट्रोलियम, कोयला है, पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम है, ठीक है। ये जैविक, जैविक संसाधन यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। कोयला, पेट्रोलियम ये पाए जाते हैं। तो जैसे बाड़मेर है, जैसलमेर है, तो यहाँ पर पेट्रोलियम पाया गया, तो उनसे भी अपने को पता चलता है कि ये टेथिस के अवशेष हैं, ठीक है। यहाँ पर आकलवुड फॉसिल पार्क भी है, आकल गांव के अंदर आकलवुड फॉसिल पार्क जो सबसे बड़ा है पार्क भी है यहाँ, कहाँ पर, जैसलमेर के अंदर है, फैला हुआ है, ठीक है। तो ये आकलवुड फॉसिल पार्क है क्योंकि प्राचीन समय में यहाँ पर कई अवशेष मिले हैं वनस्पतियों के, तो ये भी यहाँ पाया जाता है, जिससे अपने को पता चलता है कि प्राचीन समय में जब ये समुद्र आगे जा रहा था तो वनस्पति उसके नीचे दब गई थी, तो ये भी यहाँ पर पाया जाता है। इसके साथ साथ यहाँ क्या है, खारे पानी की झीलें, खारे पानी की झीलें, खारे पानी की झीलें पाई जाती हैं, खारे पानी की झीलें पाई जाती हैं। यहाँ खारे पानी की झीलें, जो मैंने टॉपिक डाला था कौन कौन सी खारे पानी की झीलें उसके बारे में डाला हुआ है, बहुत ही शॉर्ट डाला हुआ है। तो खारे पानी की झीलें, इसके साथ साथ यहाँ कई मछलियों के अवशेष भी जैसलमेर के अंदर मिले थे, तो आपको ध्यान रखना। देखो यहाँ पर अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं, यहाँ पर कोयला, पेट्रोलियम इनके अवशेष मिले, यहाँ पर वनस्पति के अवशेष मिले, ठीक है ना, वनस्पति के अवशेष भी यहाँ पर मिले, और आकलवुड फॉसिल पार्क भी यहाँ पर पाया जाता है, जो सबसे बड़ा है, और यहाँ खारे पानी की झीलें पाई जाती हैं। तो इनसे ये पता चलता है कि जो मरुस्थलीय भाग हैं वो किसके अवशेष हो गए, टेथिस महासागर के अवशेष हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि किस बात से आपको पता चलता है कि टेथिस महासागर के अवशेष है। जैसे क्वेश्चन आ गया कि मरुस्थलीय भाग टेथिस महासागर के अवशेष है, और तो चार नीचे लाइनें दी होती है कि इसमें से कौन सा सही है, तो आप ये ध्यान रखेंगे। अवसादी चट्टानों से कोयला, पेट्रोलियम जैसे ये जैविक खनिज संसाधन पाए जाते हैं। आकलवुड यहाँ पर फॉसिल पार्क है, खारे पानी की यहाँ पर झीलें हैं, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखना है। मत्स्य मछलियों के भी अवशेष यहाँ पर जैसलमेर के अंदर मिले थे। अब देखो चलते हैं इनकी विशेषताओं के बारे में। अब अपन एक एक के बारे में पढ़ेंगे, एक एक के बारे में अपन पढ़ेंगे, ठीक है ना, एक एक के बारे में पढ़ेंगे। अब इसका वर्गीकरण पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अपन मरुस्थलीय प्रदेश के बारे में पढ़ लेते हैं। देखो ये मैं मिटा देता हूँ, ये बना देते हैं वापिस, ठीक है। अब अपन पढ़ते हैं मरुस्थली की विशेषताएं क्या क्या है, कुछ इसकी विशेषताओं के बारे में अपन जान लेते हैं। तो ये देखो, सबसे ज्यादा जैव विविधता वाला, विश्व का सबसे ज्यादा जैव विविधता वाला मरुस्थल है।